जय हिंद दोस्तों, welcome back to the channel the Rail Yatri. दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि कुछ ट्रेनों में जो लोग यात्रा कर रहे हैं वो कोरोना पॉजिटिव पाए जा रहे हैं। अब इस दौरान जो लोग कोरोना पॉजिटिव नहीं हैं वो कैसे बचेंगे और साथ ही में ये लोग कहां पर पाए गए। दिल्ली, महाराष्ट्र, कोलकाता से बिहार आने वाली ट्रेनों में मिल रहे हैं कोरोना संक्रमित, कैसे इनकी जांच हो रही है, कहां पर ये लोग मिले, सब कुछ आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आज के इस वीडियो में जिस घटना के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं, ये घटना बिहार के जमालपुर में हुई। फिलहाल ऐसा ही हाल लगभग हर रेलवे स्टेशन का है, जैसा कि आप आज इस वीडियो में देखोगे। कोरोना संकट के बीच रेलवे की ओर से दिल्ली, कोलकाता, महाराष्ट्र और पुणे के बीच लगभग छः जोड़ी स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही हैं, जो जमालपुर होकर गुजर रही हैं। जमालपुर लगभग तीन से चार ट्रेन आकर रुकती हैं। इन ट्रेनों से लगभग तीन सौ से चार सौ यात्री हर दिन जमालपुर रेलवे स्टेशन पर उतरते हैं। एक एक करके इन सभी यात्रियों की कोरोना जांच की जाती है और इसी जांच के दौरान शुक्रवार को आठ लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए। इसके बाद स्टेशन पर हड़कंप मच गया। संक्रमित प्रवासियों को एम्बुलेंस से आइसोलेशन वार्ड और घर भेजा गया। लगभग यही हाल हर स्टेशन का भी है। जो मैंने आपको जानकारी दी है या फिर न्यूज़ दी है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। हाँ, अब जो जो कोरोना रूल हैं वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अगर आप स्टेशन परिसर पर बिना मास्क के दिखाई देंगे तो आपको जुर्माना देना पड़ेगा। ट्रेन के अंदर भी अगर आप बिना मास्क के रहते हैं तभी भी आपको हो सकता है जुर्माना, या फिर आपको समझाया जाएगा रेलवे अधिकारियों के द्वारा कि आप मास्क को पहनें। और अगर आप स्टेशन परिसर पर थूकते हुए नज़र आते हैं तभी भी आपको पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये तक का जुर्माना देना होगा। फिलहाल हर रेलवे स्टेशन पर थर्मल स्कैनिंग हो रही है। अगर थर्मल स्कैनिंग में आपको कोई भी सिम्टम होता है तो आपकी कोरोना जांच होगी। थर्मल स्कैनिंग क्या होता है, बहुत से लोग ये पूछते हैं। तो जो आप इस फोटो में देख रहे हैं, इस प्रोसेस को थर्मल स्कैनिंग बोलते हैं। ये लगभग हर स्टेशन पर हो रहा है। अगर आपको कोरोना का कोई भी लक्षण है तो आपकी स्टेशन पर ही कोरोना जांच होगी। अगर लक्षण नहीं है तो सिर्फ थर्मल स्कैनिंग होगी और आपको जाने दिया जाएगा। दोस्तों ये थी छोटी सी जानकारी। अगर कोई सवाल है इस वीडियो से संबंधित तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पर भी पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर चाहें तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर भी मैं जानकारियां देता रहता हूं। अगर कोई सुझाव है तो आप वो भी मुझे बता सकते हैं। कमेंट करके भी आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं, आपके सवालों का जवाब मैं दूंगा। मिलता हूं आप लोगों से किसी और नई वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। Thank you so much for watching the Rail Yatri channel and keep supporting.